बिल्कुल खंगालेंगे। इसके बारे में काफ़ी जानकारियाँ मिली हैं, जिसमें कि नेपाल कनेक्शन और ये सारे हैं और पशु पक्षियों के ये बहुत ही शौकीन रहा है शिकार करने का, तो वो सारी चीज़ें थी।
नमस्कार, inkhabar में आपका स्वागत है। Lucknow में 2 फरवरी को Malihabad थाना क्षेत्र में हुए भीषण कांड में महिला और बच्चे समेत तीन लोगों की जान चली गई थी। इससे पूरे सूबे में हड़कंप मच गया था कि कैसे योगी सरकार के नाक के नीचे जमीनी विवाद में एक कुख्यात अपराधी ने तीन लोगों की जान ले ली। उसके पास लाइसेंसी असलहा भी था और पासपोर्ट भी, दोनों सवालों के घेरे में थे। बहरहाल पुलिस ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया। नाम है lallan khan और siraj खान और उसके बेटे का फराज खान। इन दोनों ने ही मिलकर के गोलियां दागी थी। जमीन की पैमाइश का मसला था जिसमें कि फरीद भी उसमें संयुक्त खातेदार थे। वहां पर पैमाइश के लिए लेखपाल ने नोटिस दे रखा था। विवाद हो गया, पैमाइश हो नहीं पाई। फरीद अपने घर लौट आए और पीछे से आ गया siraj और उसका बेटा फराज आकर के कर दिया कांड। अब जो जानकारी मिल रही है वो बहुत ही चौंकाने वाली है। siraj उर्फ lallan khan पशु पक्षियों की तस्करी करता है, वो भी नेपाल और पाकिस्तान के रास्ते, क्योंकि इनके घर से ऐसे कुछ पक्षियां मिली है। पुलिस के कान खड़े हो गए हैं। पोलैंड का जो पासपोर्ट है उसे भी फर्जी बताया जा रहा है। सबसे बड़ा सवाल ये है कि जिस पे 18 मुकदमे हो उसको असलहे का लाइसेंस कैसे जारी हुआ। अब डीसीपी राहुल राज क्या कह रहे हैं, क्या एक्शन लेने वाले हैं, सुनिए जरा।
निश्चित रूप से जितनी भी संपत्ति है उस संपत्ति की छानबीन की जाएगी और उसको जो है हम लोग गैंगस्टर के तहत कार्रवाई करेंगे और गैंगस्टर ही क्या, हम लोग एनएसए की भी कार्रवाई इसमें करेंगे।
पूर्व में जो अधिकारियों की अनुकंपा प्राप्त करके इन्होंने लाइसेंस और तमाम वो चीजें हथियाई हैं, उसको किसी कार्रवाई काबिल
नहीं, वो, वो चीज़ें मैंने बता दिया कि हम पूरी चीज़ों की जांच कर रहे हैं। अभी तो हम गिरफ्तारी किए हैं इनकी, अब इनके हम सारे जो है डिटेल्स की जो है छानबीन करेंगे, इनकी कितनी संपत्ति है, कहाँ कहाँ क्या है, वो सारे जो है हम लोग खंगाल करके और सारी जो है कुर्क की जाएगी।
इनके घर पे नेपाल ने,
राजस्व कर्मियों के खिलाफ भी कोई रिपोर्ट बन के जाएगी पुलिस की तरफ से?
जी,
राजस्व कर्मियों के खिलाफ कोई रिपोर्ट बन के जाएगी पुलिस की तरफ से?
ये, ये, ये राजस्व विभाग बता पाएगा।
ये नेपाल और पाकिस्तान से भी तमाम पक्षियों पशु पक्षियों को रखे हुए था। क्या इसका नेपाल और पाकिस्तान कनेक्शन भी खंगाला गया है कि वहाँ पे नेपाल आना जाना था?
बिल्कुल खंगालेंगे जी, बिल्कुल खंगालेंगे। इसके बारे में काफ़ी जानकारियाँ मिली हैं, जिसमें कि नेपाल कनेक्शन और ये सारे हैं और पशु पक्षियों के ये बहुत ही शौकीन रहा है शिकार करने का, तो वो सारी चीज़ें थी, तो हम लोग वो सारी चीज़ें जो है डिटेल्स जो है छानबीन करेंगे।
डीसीपी राहुल राज बता रहे हैं कि सारी जानकारी जुटाई जा रही है। ये नेपाल के रास्ते भागने वाला था, एयरपोर्ट को अलर्ट कर दिया गया था क्योंकि ये पोलैंड भाग सकता था। इनके तीन बेटे हैं, दो पोलैंड में रहते हैं, एक जो है जो घटना में शामिल है फराज, वो इनके साथ रहता है। अकूत संपत्ति है, अकूत जमीन है, लेकिन जमीन की हवस गई नहीं। सिर्फ छः फीट के लिए अपनी ही सगी भतीजी फरहीन और उसके बेटे हमजा और जेठ की जान इन्होंने ले ली थी। यानी कि पशु पक्षी तस्करी भी करता है लल्लन खान। एक बात, दूसरी बात ये आ रही है कि पासपोर्ट फर्जी है, असलहा कैसे जारी हुआ और बहुत सारी अवैध संपत्तियां हैं, उन पर बुलडोजर चलने वाली है, क्योंकि फरहीन के पति फरीद जो संयोग से बच गए हैं, उनकी मांग है कि योगी सरकार इसकी अवैध संपत्तियों पर बुलडोजर चलाए। इस पर भी विचार कर रहा है पुलिस प्रशासन, क्योंकि पुलिस प्रशासन के पास पुख्ता जानकारी है कि कई संपत्तियों पर इसने कब्जा कर रखा है। एनएसए और गैंगस्टर के तहत एक्शन हो रहा है। अब lallan khan को पता चलेगा कि जो गुंडागर्दी है उस करने का नतीजा क्या होता है। ये अपने ज़माने में सत्तर साल की उम्र में इस कांड को अंजाम दिया है। इसके पहले इसके इलाके में तूती बोलती थी, इसके सामने कोई बोलता नहीं था। पुलिस के कब्जे में एकदम असहाय नजर आ रहा है, लेकिन ये शख्स जो है कुख्यात अपराधी है। रहिए ना बेखबर, देखते रहिए inkhabar. Thank you.